आप सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। प्रिय विद्यार्थियों, BA, BSc, BCom part first, चाहे प्राइवेट हो चाहे रेगुलर हो, सभी के लिए जनरल इंग्लिश, जो कि सभी विश्वविद्यालयों में जनरल इंग्लिश का जो पेपर होता है, उसमें से कल मैंने आपको बताया था कि आपके लिए किस प्रकार का पाठ्यक्रम आता है और उस पाठ्यक्रम का पैटर्न क्या रहता है, उसके बारे में बताया। आज हम क्लासेज, प्रॉपर क्लासेज जो स्टार्ट करते हैं और प्रॉपर क्लासेज जो है हम ग्रामर से ही स्टार्ट करते हैं। ग्रामर के लगभग जो 10 टॉपिक है वो 10 टॉपिक सभी विश्वविद्यालयों में आते हैं और उन्हीं में से 50 अंकों के या 40 अंकों के प्रश्न है वो पूछे जाते हैं। तो हम सबसे पहले Tense को लेंगे और Tense के लगभग 2 वीडियो में हम इस Tense को पूरा कर लेंगे। अब इसमें क्या करेंगे, जैसे एग्जाम क्वेश्चंस है, Tense से संबंधित एग्जाम क्वेश्चंस कैसे आते हैं वो मैं आपको थोड़ा सा Tense समझा करके उसके बाद में आपके सामने रखूंगा कि ये इस प्रकार के प्रश्न आते हैं, इनमें इस प्रकार भरना है। सीधे आपको ये देखना है कि कैसे भरना है। Tense से संबंधित अगर कोई प्रश्न आएंगे तो वो ऐसे ही प्रश्न आएंगे और आप निश्चित रूप से भर पाएंगे, ये मुझे पूरा विश्वास है। और जहां तक मैं समझता हूं कि मैं आपको खुल करके समझाऊंगा और प्रत्येक चीज जो है वो अच्छी तरह से बताऊंगा ताकि आपके आगे आने वाले समय में भी काम आए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कैसा लग रहा है आप जरूर बताइएगा ताकि कुछ और भी सुधार किया जा सके। आप जानते हैं कि आपके लिए कौन कौन से विषय पढ़ाए जाते हैं। यहाँ पर आपके लिए देखिए जनरल इंग्लिश है, जनरल हिंदी है, हिंदी लिटरेचर है, political science, history, geography, sociology, competition class और भी जैसे ये जो एनवायरनमेंट है, यानी BA 1st year से लेकर के BA final तक सभी विद्यार्थियों के लिए सटीक से और कंप्लीट सिलेबस करवाया जाता है। पॉलिटिकल साइंस और हिंदी लिटरेचर, इनका लगभग सिलेबस BA 1st year का तो हो गया है, BA सेकेंड ईयर का जो है चल रहा है, पॉलिटिकल साइंस चल रही है, हिंदी लिटरेचर भी चल रही है, हिस्ट्री भी शुरू कर दी गई है और ज्योग्राफी थोड़े दिनों में शुरू हो जाएगी सेकेंड ईयर और फाइनल के लिए भी। तो मैं समझता हूं कि आप चैनल से जुड़े रहें ताकि आपको जब हम जैसे अपने ये पूरा हो जाएगा तो होने के बाद में हम 3 मॉडल पेपर हल करेंगे इंग्लिश यानी कंपलसरी के, जनरल इंग्लिश के 3 मॉडल पेपर हल करेंगे, 3 हिंदी के हल करेंगे। इस प्रकार क्या है कि इतने में अपना काम आराम से हो जाएगा और आराम से ही आप पास कर पाएंगे। और जो भी बहुत सारे विद्यार्थियों के मेरे पास कॉल आते हैं कि सर मेरे BA 1st year में जो है वो ड्यू रह गया था, और ड्यू रह जाता है तो सेकंड ईयर में थोड़ा यानी मुश्किल सा हो जाता है, इसलिए आपको फर्स्ट ईयर में ही इसको कर लेना चाहिए। और बाय the way अगर रह भी गया है तो सेकंड ईयर में आप निश्चित रूप से कर लें, अन्यथा फिर क्या है कि फाइनल में और ज्यादा समस्या आ जाती है। फाइनल में जब ये ड्यू रह जाता है बाय the way तो फिर आपकी वो ग्रेजुएशन नहीं मानी जाती है, बहुत सारी समस्याएं आ जाती है। इसलिए आपको कंपल्सरी सब्जेक्ट जो है उनको आपको पहले ही पास कर लेना चाहिए। तो आइए चलते हैं और बिल्कुल सहजता से हम पास कर पाएंगे, मुझे पूरी उम्मीद है। सबसे पहले हम Tense का चैप्टर लेते हैं। देखिए आपके लिए मैंने तैयार कर लिया है और Tense जो है आप जानते ही हैं 3 प्रकार के होते हैं, प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस और फ्यूचर टेंस। ये आप 3 प्रकार के आप जानते ही हैं। प्रेजेंट टेंस जो है अब जैसे हम कैसे पहचाने कि ये प्रेजेंट है, प्रेजेंट टेंस में जैसे हिंदी में है, हैं, हूं आते हैं, जैसे वह सीता है, जैसे मान लो है, तो इसका मतलब ये प्रेजेंट का है, प्रेजेंट का है। जैसे पास्ट टेंस में था, थे, थी या आई ई की, जैसे वह सीता थी होता तो ये पास्ट का हो जाता। फ्यूचर टेंस यानी जिसमें गा गे गी आते हैं, जैसे रमेश नाचेगा, वह आएगी, इसमें गा गे गी आ गए, इसका मतलब फ्यूचर का है। सीधी सी बात है, ये बिल्कुल शॉर्ट में समझना है हमें, क्योंकि BA 1st year में इतना ज्यादा हमें प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं है। तो प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर तीन हो गए। तीनों में जैसे प्रेजेंट टेंस है तो प्रेजेंट टेंस के चार भाग होते हैं। प्रेजेंट टेंस के कितने भाग होते हैं? प्रेजेंट टेंस के चार भाग होते हैं, present indefinite, present continuous, present perfect और प्रेजेंट यानी परफेक्ट कंटिन्यूअस। तो सबसे पहले हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की तरफ चलते हैं। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में यदि हम देखेंगे तो जैसे हिंदी वाक्यों में ता है, ती है, ते है, ता हूं आते हैं, तो वो सभी वाक्य प्रेजेंट इंडेफिनिट के होते हैं। जैसे मोहन खेलता है, अगर कोई वाक्य आ गया मोहन खेलता है, इसका मतलब ये कौन से टेंस का है? ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का है। अब इसमें समझ लीजिए दो सहायक क्रियाएं होती है, डू और डज। कौन कौन सी सहायक क्रियाएं होती है? डू और डज। अब डू का प्रयोग कहाँ होता है, डज का कहाँ होता है? देखिए एक वचन कर्ता जो होते हैं, एक वचन कर्ता जैसे ही, she, it, name, ये एक वचन कर्ता है। इन एक वचन कर्ताओं के साथ में डज का प्रयोग होता है। किसका प्रयोग होता है? डज का प्रयोग होता है। और बहुवचन कर्ता, बहुवचन कर्ता में कौन कौन से आते हैं? देखिए आई, we, you और दे। ये आई, we, you, दे, ये क्या आते हैं? बहुवचन कर्ता आते हैं। तो बहुवचन कर्ताओं के साथ में डू का प्रयोग होता है, ये ध्यान रखोगे। अब प्रत्येक टेंस में चार प्रकार के वाक्यों के साथ हम इनका प्रयोग करते हैं, simple sentence, negative sentence, interrogative sentence, interrogative negative sentence. अब सिंपल सेंटेंस में हम कैसे देखिए, यहां से प्रश्न बहुत ज्यादा बनते हैं। सिंपल सेंटेंस से प्रेजेंट इंडेफिनिट में सिंपल सेंटेंस से सबसे ज्यादा प्रश्न बनते हैं, क्योंकि ये थोड़ा सा समझने में विद्यार्थी इसमें भूल सी कर देते हैं। सिंपल सेंटेंस में साधारण वाक्यों में do does का प्रयोग नहीं होता है। क्या होता है? नहीं होता है। फिर क्या होता है? कर्ता एक वचन होता है, और एक वचन कौन से? ही, she, it, name में से एक वचन कौन कौन से करता है? ही है, शी है, इट है, या किसी का नाम है। इनमें से कोई भी कर्ता होता है तो मुख्य क्रिया के साथ में एस या ES जुड़ता है। इनमें से कोई भी होता है तो मुख्य क्रिया के साथ में क्या होता है? एस या ES जुड़ता है। इसका सूत्र, जैसे प्रत्येक वाक्य यदि हम किसी भी वाक्य को बनाते हैं तो उस वाक्य का सूत्र क्या है? सब्जेक्ट लेते हैं, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब लेते हैं, उसके बाद मुख्य वर्ब लेते हैं, मेन वर्ब लेते हैं, फिर ऑब्जेक्ट लेते हैं, फिर अदर्स होता है। ये प्रत्येक वाक्य का स्ट्रक्चर रहता है। जैसे मोहन बाजार जाता है, अब इसमें सब्जेक्ट कौन है? सब्जेक्ट ये मोहन हो गया, जाना क्रिया हो गई, और ये बाजार यानी इसका ऑब्जेक्ट नहीं है लेकिन अदर्स है।
क्या है? अगर सब्जेक्ट नहीं है, ऑब्जेक्ट नहीं है तो अगला ले लिया जाता है। तो इसमें जैसे सब्जेक्ट ले लिया मोहन, ठीक है, और हेल्पिंग वर्ब जैसे गो के साथ में ES लग गया। अभी अपन ने देखा था कि मोहन जो एक वचन है, एक वचन होता है तो एस या ES जुड़ता है किसके साथ में? मुख्य क्रिया के साथ में। मुख्य क्रिया गो है तो गो के साथ में ES जुड़ गया, ये हो गया goes, Mohan goes to market हो गया। इसी तरह जैसे मान लो अगर कोई वाक्य है राम और श्याम क्रिकेट खेलते हैं, राम और श्याम ये बहुवचन है, दोनों सब्जेक्ट हैं, और क्रिकेट खेलते हैं ये वर्ब है और क्रिकेट है वो ऑब्जेक्ट है। Ram and Shyam play cricket. अब देखिए बहुवचन आ गया है तो इसमें एस या ES नहीं जुड़ेगा, तो एक वचन होगा तो एस या ES जुड़ेगा क्रिया के साथ में, और बहुवचन होगा तो एस या ES नहीं जुड़ेगा, तो ये हो जाएगा Ram and Shyam play cricket. अब इससे संबंधित अपने यानी एग्जाम में आने वाले 10 प्रश्न आगे दिए हुए हैं, हूबहू एग्जाम में उनमें से जो पूछे जाने वाले प्रश्न है आप निश्चित रूप से उनको हल कीजिएगा। जैसे दूसरा जो सेंटेंस होता है वो नेगेटिव सेंटेंस होता है, जिसमें नोट का प्रयोग होता है। किसका प्रयोग होता है? नोट का प्रयोग होता है। अब नेगेटिव सेंटेंस में क्या होता है? हेल्पिंग वर्ब के बाद में नोट आता है, मुख्य वर्ब की फर्स्ट फॉर्म मुख्य वर्ब आती है, ऑब्जेक्ट आता है, अदर्स आता है, इतना ही होता है। जैसे मान लो कोई सेंटेंस है मेरा भाई कहानी नहीं पढ़ता है, जैसे एक सेंटेंस है मेरा भाई कहानी नहीं पढ़ता है, तो मेरा भाई सब्जेक्ट हो गया तो my brother आ गया। अब जैसे my brother, इसके बाद में हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब जैसे डज आ गया, क्योंकि my brother एक वचन है, एक वचन के साथ डज आया, ये डज, फिर बाद नोट, रीड आ गई वर्ब और ए स्टोरी, यानी ये ऑब्जेक्ट आ गया। तो यानी ये हो गया ना my brother does not read a story, तो इस प्रकार हो गया। इसी प्रकार जैसे कोई सेंटेंस है कि विद्यार्थी मैदान में फुटबॉल नहीं खेलते हैं, विद्यार्थी मैदान में फुटबॉल नहीं खेलते हैं, ये विद्यार्थी बहुवचन है, the students do not play football, कहाँ खेलते नहीं है? इन the ground, तो इन the ground हो जाएगा ये, in the ground, in the ground, मैदान में फुटबॉल नहीं खेलते हैं। तो स्टूडेंट्स है तो do not हो गया, अगर यहाँ केवल स्टूडेंट होता तो डज हो जाता, और स्टूडेंट नहीं है तो इसका मतलब क्या हो गया, यहाँ पर स्टूडेंट्स है तो डू हो गया। इसके बाद जैसे मान लो एक सेंटेंस होता है इंट्रोगेटिव, ये सेंटेंस केवल हम इसमें ही पढ़ेंगे, बाकी में हमें सीधे देखना है। इंट्रोगेटिव देखिए, इंट्रोगेटिव दो तरह का होता है, एक तो यस नो टाइप वाला होता है और एक WH word वाला होता है। यस नो टाइप का मतलब है जैसे क्या से शुरू होता है, कहां से शुरू होता है, क्या से शुरू होता है। जैसे क्या रमेश घर जाता है, क्या वह क्रिकेट खेलता है, जैसे क्या मोहन अपने मित्र के घर जाता है, सेंटेंस है क्या मोहन अपने मित्र के घर जाता है, तो इसकी अंग्रेजी क्या हो गई, does Mohan go to his friend, go to home to his friend या टू his friend's home, यानी ऐसे भी लिख सकते हैं does Mohan Go to his friend's home, friend's home, ऐसा हो जाएगा ये। क्या वह उनके मित्र के घर जाता है? तो इसमें देखिए डज आ गया, क्योंकि डज इसलिए आया, क्या से शुरू है, क्या से शुरू है तो डज से आया है। डज मोहन, मोहन एक वचन है तो डज आ गया। Go to his friend's home, वह अपने क्या, वह अपने मित्र के घर जाता है। क्या पक्षी आकाश में उड़ते हैं? क्या पक्षी आकाश में उड़ते हैं, इसका मतलब बहुवचन है, बहुवचन है तो डू का प्रयोग हो गया। Do the birds fly in the sky, सीधा सा हो गया। रेखा बाजार क्यों जाती है, ये क्यों बीच में आ गया, इसका मतलब ये WH से बनेगा और WH इसमें क्या हो जाएगा, Y आ जाएगा। तो ये हो जाएगा why does Rekha go to market. Rekha एक वचन है इसलिए डज आ गया, सीधा सा है। इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे why does Rekha go to market, why दे दिया, रेखा गो टू मार्केट दे दिया। अब इसके बाद में एक जगह डज they दिया, एक जगह वाज दे दिया, एक जगह और कुछ दे दिया, तो इस प्रकार दे दिया, तो आपको क्या भरना है, डज भरना है। Why does Rekha go to market. इस घर में कौन रहता है, ये भी WH से बनना है। कौन रहता है, हु है गया। Who does live in this house या इन this home, कि इस घर में कौन रहता है। इस प्रकार के वाक्य हैं। इसी प्रकार दूसरा जो टेंस होता है, दूसरा टेंस है प्रेजेंट कंटिन्यूस है। कौन सा है? Present continuous. पहला प्रेजेंट इंडेफिनिट जिसमें do does सहायक क्रिया होती है। दूसरा प्रेजेंट कंटिन्यूस है जिसमें रहा, रही, रहे हैं, रहा हूं, रही हूं इत्यादि जो होता है। जैसे सीमा खेल रही है, मोहन जा रहा है, हम पढ़ रहे हैं, तो इसका मतलब है प्रेजेंट कंटिन्यूस है। इसमें सहायक क्रियाएं, तीन सहायक क्रियाएं होते हैं, is, are, am, is या आर या एम, इनमें से वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ में आईएनजी आती है। तो इसमें कंटिन्यूस है इसलिए आईएनजी का प्रयोग होता है, मुख्य क्रिया की फर्स्ट फॉर्म आती है। एक वचन कर्ता के साथ इज का प्रयोग होता है, बहुवचन के साथ आर का प्रयोग होता है। एक वचन को और बता दूं वापस, ही, सी, इट और किसी का नाम, ये एक वचन है। बहुवचन में आई आता है लेकिन इसमें आई नहीं आएगा, इसमें we, you और दे इनके साथ आता है। और कर्ता आई के साथ किसका होता है, एम का प्रयोग होता है। आई के साथ में किसका प्रयोग होता है, एम का प्रयोग होता है। जैसे देखिए, जैसे एक सेंटेंस है, Meena is writing a letter. Meena एक वचन है इसलिए इसका प्रयोग हुआ है। राइटिंग ए लेटर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म साथ में आईएनजी आया है। Who is writing a letter, who है एक वचन है इसलिए इज आया है। I am living in a village, मैं एक छोटे से गांव में रहता हूं। आई के साथ में क्या आएगा, एम आएगा, ठीक है। Are you living in this city, क्या तुम इस शहर में रह रहे हो। यू है तो इसलिए आर का प्रयोग हुआ है, यू है तो आर का प्रयोग हुआ है। अब इसी तरह से जैसे तीसरा जो टेंस होता है वो होता है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस।
जिसमें चूका है, चूकी है, चूके हैं, चूका हूं, चूकी हूं। अब जल्दी हम क्या करेंगे, जो सेंटेंस है उनका प्रयास करेंगे, यानी उसका उनको हल करने का प्रयास करेंगे। सहायक क्रिया इसमें हैज और हैव होती है, वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है। सीधा सा समझ लो, present perfect has have, verb की थर्ड फॉर्म। हैज का प्रयोग एक वचन कर्ता के साथ और हैव का प्रयोग बहुवचन कर्ता के साथ। जैसे सब्जेक्ट प्लस हैज या have plus verb की third form plus object plus others, इस प्रकार होता है। ये सिंपल सेंटेंस में इस तरह होता है, हैज have के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। जैसे सेंटेंस है कोई, Ramesh has written a letter, Ramesh एक वचन है इसलिए हैज का प्रयोग हुआ, वर्ब की ये थर्ड फॉर्म है ही, ठीक है। I have drunk milk, ये ड्रंक वर्ब की थर्ड फॉर्म है, आई के साथ हैव का प्रयोग होता है। Have you done your homework, have you done, you के साथ में हैव का प्रयोग हुआ है क्योंकि वर्ब की थर्ड फॉर्म है। What have you done, आप क्या कर चुके हैं, तो जैसे यू है, यू के आधार पर हैव आ गया, तो इसका मतलब ये क्या हुआ, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस हुआ। चौथा जो टेंस होता है वो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस होता है। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस जिसमें समय की अवधि के साथ रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूं। इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं, से रहा है, से रहा है, से रही है, से रही है, से रहा हूं, से रहा हूं, इस तरह भी हम कह सकते हैं। इसकी सहायक क्रियाएं दो होती है, हैज बीन या have been. Verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ में आईएनजी, ये इसका नियम है। कौन सा नियम है? ये इसका नियम है, हैज बीन या have been. एक वचन के लिए हैज बीन, बहुवचन के लिए have been. अब इसमें सिंस या फॉर का प्रयोग भी होता है। किसका प्रयोग होता है? सिंस या फॉर का प्रयोग भी होता है। अब देखिए सिंस का प्रयोग कहाँ होता है? निश्चित समय जो होता है उनके लिए सिंस का होता है, अनिश्चित समय होता है उसके लिए फॉर का होता है। अब हम किसको मानेंगे कि ये निश्चित समय है? निश्चित समय जैसे मान लो कोई निश्चित तारीख दी हुई है, निश्चित कोई तारीख दी हुई है, या जैसे मान लो कोई वार दिया हुआ है, या कोई सन दी हुई है, ठीक है, या किसी जैसे महीना दिया हुआ है, ठीक है, या कोई समय दिया हुआ है, इतने बजे से, समय में बजे से दिया हुआ है, या सुबह से दोपहर से वहां दिया हुआ, तो वहां क्या होता है? सिंस का प्रयोग होता है। अब जैसे मान लो वह 3 घंटे से खेल रहा है, वह 10 मिनट से रो रहा है, वह 10 मिनट से, वह 3 सप्ताह से जयपुर रह रहा है, तो जिसमें संख्यावाची शब्द होते हैं 3 सप्ताह से, कोई पता नहीं कौन से 3 सप्ताह। जैसे देखिए Mohan have been reading a story for 2 hours। अब 2 आवर्स इसमें दिया हुआ है, 2 घंटे से, इसका मतलब इसमें 4 का प्रयोग हुआ है। क्यों? क्योंकि 4 का इसलिए हुआ है कि ये 2 घंटे निश्चित नहीं है। The boys have been waiting for you since morning. देखो मॉर्निंग के साथ में सिंस का प्रयोग, सिंस मॉर्निंग, सिंस इवनिंग, जैसे सिंस आफ्टरनून और since 2 o'clock, since 10 o'clock, ये सारे सिंस का प्रयोग होता है। जैसे सिंस 10 मार्च, जैसे सिंस 2005, जैसे सिंस 2005 जो है उनमें किसका प्रयोग होता है। जैसे बॉयज है तो इसमें have been का प्रयोग हुआ है क्योंकि वर्ब की यानी ये थर्ड, ये बहुवचन है। जैसे देखिए has Rekha been singing a song for 10 minutes, जैसे फॉर 10 मिनट्स है तो इसका मतलब 4 आएगा। इसमें जैसे मॉर्निंग था तो सिंस आया और 10 मिनट्स है तो क्या आ जाएगा, 4 आ जाएगा। इसी साथ देखिए अगला देखिए, why has this child been weeping since 10 o'clock। देखिए यहाँ पर सिंस 10 o'clock आया है क्योंकि वह 10 बजे से दिया हुआ है सीधा। तो अब देखिए एग्जाम क्वेश्चन कैसे आते हैं। एग्जाम क्वेश्चन देखिए ऐसे हैं, जैसे बार्किंग डॉग्स सेल्डम, इस प्रकार छोड़ करके, जैसे bites, bite, biting, has bitten. Barking dogs है, बहुवचन है और ये एक वो यानी कहावत है, इसलिए बाइट हो जाएगा। इसमें क्या हो जाएगा, बाइट हो जाएगा और ये बी हो जाएगा इसमें। इसी प्रकार देखिए जैसे इस प्रकार के प्रश्न बहुत आते हैं। Deepawali usually in November, usually जहां पे आता है तो वो प्रेजेंट इंडेफिनिट का टेंस काम में किया जाता है, यूजुअली, ग्रेजुअली, है ना, एक्चुअली। तो ये क्या होते हैं कि इसमें लगभग है वो प्रेजेंट इंडेफिनिट आता है। Fall, is falling, fell, falls. Deepawali एक वचन है, दीपावली एक वचन है तो इसमें फॉल्स हो जाएगा क्योंकि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ में एस या एस जुड़ता है तो यहाँ पर फॉल्स आ जाएगा। क्या आ जाएगा, फॉल्स आ जाएगा। जैसे देखो आगे देखो, I already a letter to him. Already जहां पे होता है तो लगभग जो है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस काम में आता है। कौन सा आता है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस काम आता है। उसमें देखिए ऑप्शन देखिए, have written, am writing, was writing, wrote. तो इसमें हैव वाला यही है, तो I have already written क्या हो जाएगा, already written a letter to him, इस प्रकार हो जाएगा। अगला देखिए चौथा प्रश्न। चौथा प्रश्न में कहता है कि Ramesh playing card since then. देखो सिंस का प्रयोग हुआ है, सिंस का प्रयोग हुआ है। अपन ने कौन सा टेंस पढ़ा है अभी, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस पढ़ा है जिसमें सिंस या फॉर का प्रयोग होता है। आगे देखिए have been, was, has been, none of these. None of these मतलब इनमें से कोई नहीं, तो इन तीन में से है तो have been तो होगा नहीं क्योंकि वर्ब की ये मुख्य ये थर्ड पर्सन है, रमेश एक वचन है, इसलिए have been होगा नहीं, वाज भी नहीं होगा, तो फिर क्या बच गया, हैज बीन बच गया। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हैज बीन हो जाएगा सीधा ही। Ramesh has been playing cards since, जहां पर सिंस आ गया है इसका मतलब हमें परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस में से भरना है। दूसरा है one of my friends sold his land, मेरे मित्रों में से एक ने जमीन बेची। अब देखिए ये जो सब्जेक्ट है वो एक वचन है एक बहुवचन है।
अब जैसे फ्रेंड्स है, यहाँ लगता लगा है, लगता क्या है, बहुवचन है, लेकिन है एक वचन, क्योंकि वन ऑफ my friends है, मेरे मित्रों में से एक है, तो एक वचन के साथ इनमें से कौन सी क्रिया लगेगी। अब सोल्ड है, ठीक है, वर्ब की थर्ड फॉर्म है, तो वर्ब की थर्ड फॉर्म है, परफेक्ट टेंस में आती है, तो इज में आएगी नहीं, वाज में आएगी नहीं, ठीक है। अब हैज या हैव में से भरना है। अब हैज का प्रयोग होगा क्योंकि एक वचन है तो सीधा सा हैज हो जाएगा, हैव होगा नहीं क्योंकि बहुवचन है। इस प्रकार काटो। आगे देखिए, जैसे मान लो छठा प्रश्न है, who sleeping under the tree, जैसे इज है, हैज है, हैज बीन है, डज not है। जैसे डज not आता है तो उसमें आईएनजी नहीं जुड़ता है, तो यहां ये कट हो गया। जैसे हैज बीन है, लेकिन यहां पर कोई टाइम दर्शाने के लिए कुछ भी नहीं दिया हुआ है, तो इसका मतलब हैज बीन भी नहीं आ सकता। इज है, इज के साथ में who is sleeping under tree, यानी ये प्रेजेंट कंटिन्यूस का टेंस हो सकता है और इज का भरते हैं। हैज, हैज के बाद में भी वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, जबकि यहाँ तो आईएनजी लगा हुआ है, तो केवल एक ही बचा ना ये इज, तो इज है वो यहाँ पर बच जाता है। इस प्रकार आप थोड़ा देख लीजिए, तीन वीडियो पढ़ेंगे इसके, लगभग तीन वीडियो में टेंस क्लियर, उसके बाद में एक एक दो दो वीडियो उनके पढ़ लेंगे। Rekha has been playing cricket last an hour, अब इनमें से क्या भरना है, since, for, has been, none of these, इनमें से क्या भरना है। हैज बीन प्लेइंग यानी हैज बीन वाला है तो सिंस या फॉर तो भरना है। अब लास्ट एन आवर दिया हुआ है, लास्ट एन आवर दिया हुआ है, तो आवर दिया हुआ है तो इसका मतलब फोर हो गया, फॉर लास्ट एन आवर है ना, फोर हो गया इसमें, तो इसमें बी आ जाएगा, क्यों हैज बीन तो आएगा नहीं और सिंस इसमें आएगा नहीं क्योंकि निश्चित टाइम है नहीं। आठवां प्रश्न है कि Meena a letter to her mother, देखो अब इसमें ए लेटर जैसे मान लो हैज रिटर्न आता है तो भी बिल्कुल सही है, हैज रिटर्न आ गया। Is writing आता है तो भी आ गया, सही है, ठीक है। वाज राइटिंग आता है, अपन आज वाज पढ़ा रही है, लेकिन वाज राइटिंग आ जाता है तो भी ठीक है। अगर will write आ जाएगा तो भी ये सही है। Meena will write a letter to her mother, अपनी माँ को पत्र लिखेगी। हैज रिटन, अपनी माँ को पत्र लिख चुकी है। Is writing a letter to her mother, अपनी माँ को लिख रही है। तो ये सारे के सारे जो प्रेजेंट जो टेंस है, प्रेजेंट टेंस के जो भाग है, इस प्रकार आपको भरने इसी प्रकार के प्रश्न आते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपके समझ में आ रहा है, कैसा समझ में आ रहा है आप जरूर बताइएगा, ताकि क्या है कि इसी प्रकार समझ में आते जाए। थोड़ा लिखने में, तेज लिखने में थोड़ी सी हो सकता है दिक्कत हो, तो थोड़ा आप समझने का प्रयास करें।
क्योंकि अगर हम धीरे धीरे पढ़ेंगे तो पूरा टॉपिक क्लियर नहीं होगा। मेरी बात को जो मैं बोल रहा हूं वो बात सुने आप, वो बात सुन करके अंदाज लगाए। इस प्रकार आगे हम मॉडल पेपर हल करेंगे, जल्दी ही इनके मॉडल पेपर हल करेंगे और मॉडल पेपर हल करेंगे तो पूरा पूरा पेपर हल करेंगे, जिसमें हम जैसे 100 नंबर का जो पेपर होता है पूरा का पूरा पेपर हल करके आपको बताएंगे। और भी बहुत सारे प्रश्न जो है वो आपके लिए यानी अभ्यास क्वेश्चन भी इसके लिए डाले जाएंगे, ताकि समय पर आप कर सको। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।